अगर आप एसएससी, रेलवे और बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं तो Supercoaching आपके लिए लेकर आया एक धमाकेदार फ्लैश सेल, जहां पर आपको मिलेगा 30 प्लस 20% का डिस्काउंट और ये सेल वैलिड है 18 और 19 नवंबर को। तो जाइए और इस ऑफर का लाभ उठाइए।
Hey hello everyone, welcome back. नमस्कार, कैसे हैं आप सारे लोग? आशा करती हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। एक बार जल्दी से मुझे सारे लोग कंफर्मेशन देंगे सभी को वीडियो और ऑडियो, मतलब आवाज़ भी जा रही है ना प्रॉपर तरीके से, या कोई गड़बड़ी गड़बड़ी जैसी कुछ समथिंग? आवाज़ आ रही है सही से सभी को? ओके, एक बार जल्दी से सारे लोग कंफर्मेशन कर दीजिएगा मुझे। I don't know why ये यूट्यूब स्लो क्यों चलता है, ताकि मुझे फिर पता चलने में भी देर हो जाता है। Yes yes ma'am, all clear. Okay guys, so moving forward, फटाफट से बढ़ते हैं आगे की तरफ। अभी आज और कल आप लोगों के लिए ऑफर चल रहा है एसएससी पे, बहुत ही अच्छा ऑफर चल रहा है। बहुत अच्छा मैं क्यों कह रही हूँ, the reason why, क्योंकि देखो एसएससी पे अब तैयारी करनी है अपने आप को, तो तैयारी जहां पे आपको मिल रहा हो एसएससी, जहां पे आपको क्या क्या मिल रहा जा रहा हो, अगर मैं बात करूं तो आपको एसएससी मिल रहा है, रेलवेज मिल रहे हैं। अब एग्जाम अगर आप दे रहे हो तो जाहिर सी बात है एक एग्जाम देके तो कोई भी नहीं बैठेगा कि मैम सिर्फ हम एसएससी का फॉर्म भरेंगे और हम बैठ जाएंगे। झूठ बोलते हैं वो सारे लोग जो कहते हैं कि मैंने बस एसएससी का फॉर्म भरा पहली बार में और मेरा हो गया है। सच बता रही हूँ, सबकी हिडन स्टोरी है, एवरीवन, सब सारे लोग फॉर्म जो भरते हैं एसएससी का ही भरते हैं, रेलवे का भी भरते हैं, है ना। मैक्सिमम लोग जो है बैंकिंग का ही फॉर्म भरते हैं, जो एसएससी में जाते हैं। अगर आप ऑफलाइन कोचिंग कभी गए हो तो आपने देखा है, तो वहां पे आपने ये चीज भी नोटिस करी है कि जो बच्चे एसएससी की क्लास में बैठ रहे हैं वो बच्चे बैंकिंग की भी क्लास में बैठते हैं, राइट। वो दोनों क्लासेस जो है वहां पे अटेंड कर रहे होते हैं। अगर आपको ये तीनों का तीनों आपको अगर बहुत ही कम में, अगर मैं बोलूँ कि मात्र बारह सौ छह रुपए में, समझ गए बारह सौ में एक टाइम का अगर तुम रेस्टोरेंट में खाना खाने जाओ ना तो बारह सौ रुपए में वो प्रॉपर एक खाना भी नहीं होता है। समझ लो चलो यार एक टाइम का बस खाना जो खा लेते हो उससे तुम्हारी पूरी लाइफ बन सकती है। वो एक टाइम को जो खाने के लिए जो प्राइस दे रहे हो उससे तुम्हारी इतनी लाइफ बन सकती है कि तुम्हारी अच्छी खासी सैलरी आ जाएगी भैया उसके बाद।
और ये तुम्हारे लिए छह महीने का सब्सक्रिप्शन है, एक दिन का नहीं है। वो तुम्हारे एक टाइम का जो खाना है बारह सौ छह रुपए, ये एक टाइम का नहीं है, एक दिन के लिए सब्सक्रिप्शन नहीं है, दो दिन के लिए नहीं है। अब देखो सिर्फ क्या क्या मिलने वाला है यहाँ पे, पहले वो देख लो। कोर्सेज मिलने वाले हैं आपको, कोर्सेज मतलब सारे एजुकेटर्स यहाँ पे मेहनत करके, अब क्यों बोल रही क्योंकि मैंने खुद वहाँ पे पढ़ाया रखा है। तो जब रिकॉर्डेड सेशन जब जाते हैं, जब लेक्चर्स जाते हैं ना, तो आप उसे पूरा कंटेंट दे रहे होते हो, लगातार बोल रहे होते हो, कोई इंट्रैक्शन नहीं, कुछ नहीं, आप डायरेक्टली पॉइंट टू पॉइंट आप बातें कर रहे होते हो वहाँ पे। तो मतलब एक कंप्लीट वीडियो कोर्सेज आपको वहाँ पे मिल जाती है। आपको वहाँ पे सारे एजुकेटर्स के द्वारा, जिनसे आप घर बैठ के पढ़ सकते हो, जिनसे आप पढ़ना चाहते हो डेली जाके, फिर टेक्स्ट बुक के एजुकेटर, स्पेशली मैं बताऊं, अगर आप टेक्स्ट बुक के टीचर से सही से वहाँ पढ़ लेते हो, ट्रस्ट मी, आपको फिर मन ही नहीं करेगा किसी और को फिर कि भैया खोल के देखें, ऐसा अवेलेबल तो वहाँ सारे एजुकेटर्स आपको मिल जाएंगे ए टू जेड, राइट। अब उसके लिए आपको करना क्या होगा, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया, पहले मैं आप लोगों को उस पेज पर लेके चलती हूँ, फिर मैं इस पर बताऊंगी। करना क्या है, आपको यहाँ पे लगाना है, आप लोगों से पूछेगा रेफरल कोड पूछेगा, ठीक है। What you have to do, you have to use a referral code Divya. आपको दिव्या का रेफरल कोड जो है ये आपको लगाना पड़ेगा। इसके बाद ऑटोमेटिकली जो प्राइसेस है ये कम हो जाएगा। मैम आसामीज बोलो ना, अच्छा <laughs> ओके ग्रेट, ओके डन। बात आई समझ में? तो ये आपको मात्र बारह सौ छह रुपए में मिल जाएगा। किसके किसमें? एसएससी एग्जाम अब देना है ही भैया, तो एसएससी, बैंकिंग, रेलवेज, बस आज और कल फिर ये सेल जो आपकी ये खत्म हो जाएगी। 35% ऑफ मिल रहा है, प्लस 20% और ज्यादा आप लोगों के लिए ऑफ है, तो जल्दी से अवेल कर लेंगे। बात आई समझ में? क्लियर? ओके चलिए गाइस, तो चलिए बढ़ते हैं फिर आगे की तरफ फटाफट तरीके से। ये टेलीग्राम का चैनल है, अगर आप लोगों ने अब तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है guys, and do join this Telegram channel, ताकि आपको सारी की सारी क्लासेस की आप लोग को अपडेट मिल जाया करेंगी टाइमली। बात आई समझ में? तो बोलो यस मैम, आ गई बात समझ में? ओके चलिए बढ़ते हैं फिर आगे की तरफ। यार अभी मैं ना लेटी हुई थी, चलो पहले सवाल के ऊपर। पहला सवाल इजी के साथ शुरू करते हैं। वैसे पॉलिटी का मैक्सिमम सवाल सारा ही इजी ही होगा, अगर आपने पूरी की पूरी पॉलिटी खत्म कर ली है तो आपको बड़ा ही आसानी से आप सॉल्व भी कर लेंगे। मैंने आपको पूछा कि अंतरिम प्रेसिडेंट जो है, अंतरिम प्रेसिडेंट फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में कौन रहे थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद रहे थे, सच्चिदानंद सिन्हा रहे थे, बी आर साहब या जवाहरलाल नेहरू साहब। अब देखो कैसे इसको पढ़ना कैसे है, मैंने क्या बताया, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली फॉर्म कैसे हुई थी। दो सवाल पूछेगा कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो थी आपकी फॉर्म कैसे हुई थी। तो पहला क्या भैया कि मैम ये कैबिनेट मिशन से फॉर्म हुई थी, राइट। कैबिनेट मिशन जो 1946 में आई थी, जिसमें टोटल कितने मेंबर थे मैम? टोटल इसमें तीन मेंबर थे। क्या कहा हमने? टोटल इसमें तीन मेंबर थे। कैबिनेट मिशन आई थी 1946 में, टोटल उसमें तीन मेंबर थे। स्टैफोर्ड क्रिप्स, कौन कौन? स्टैफोर्ड क्रिप्स, अलेक्जेंडर और पैथिक लॉरेंस, ये तीनों मेंबर उसमें थे।
अब उसके बाद बनती है संवैधानिक सभा प्रॉपर वोटिंग के बाद। उसके बाद वहां पे बनते हैं हमारे अंतरिम अध्यक्ष, टेम्पररी जिसे हम बोलते हैं, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा साहब। कैसे बनते हैं? एडल्ट फ्रेंचाइज मेथड के थ्रू बनेंगे। एज में सबसे सीनियर होगा वो सीनियर के हिसाब से इनको बनाया जाएगा। और उसी दिन मीटिंग में डिसाइड कर लिया गया था कि अगले हमारे जो प्रेसिडेंट होंगे परमानेंट, वो कौन रहेंगे? वो रहेंगे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी। दूसरा, तीसरा सवाल इस क्वेश्चन से ये बनता है कि पहली मीटिंग, संवैधानिक सभा की पहली मीटिंग कब हुई थी? बताओ। Thank you Chaudhary पवन। बताओ पहली मीटिंग संवैधानिक सभा की कब हुई थी? अरे बाबा ऐसे कैसे काम चलेगा? 9 दिसंबर को, 9 दिसंबर को पहली मीटिंग हुई थी संवैधानिक सभा की, फिर दूसरी ठीक 2 दिन बाद होने वाली है, है ना? चलो आगे बढ़ते हैं। आपको बताना है कि किस अनुच्छेद में, which of the following articles come the appointment of administrator of union territory by the president of India. Administrator में कौन आएगा बाबा? एडमिनिस्ट्रेशन कौन करता है जरा बताना मुझे। एडमिनिस्ट्रेटर है, अगर हम किसके बारे में बात करें, यूनियन टेरिटरी के बारे में बात कर रहे हैं। जितने लोग जवाब दे रहे हैं उनको मैं बता दूं कि बेटा मैं स्टेट के बारे में बात नहीं कर रही हूँ, स्टेट में तो आपके ऑलरेडी सीएम है, है ना? आपने यूनियन टेरिटरी में सुना, लेफ्टिनेंट गवर्नर के बारे में सुना है आप लोगों ने? Yes, 239, 239, very very good. क्या हमने कहा? 239। क्लियर? यहां तक समझ में आया? तो इसका अपॉइंटमेंट कौन करते हैं? इसका अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट साहब करते हैं। अच्छा, अगर मैं आप लोगों से कुछ प्रमुख नियुक्तियों के बारे में पूछ लूं, कुछ मैं आप लोगों से इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स के बारे में पूछ लूं, तो वहां भी किसका नाम जाएगा? प्रेसिडेंट साहब का जाएगा, है ना? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, एलिथिंग जो है ये नेशनल पार्लियामेंट है कहाँ की? जल्दी से बताएंगे। एलिथिंग जो है ये नेशनल पार्लियामेंट है कहाँ की? मैम हिंदी भी बोल दीजिए, है ना बेटा? हम तो अंग्रेजी में बातें कर रहे हैं, हम तो अंग्रेजी में बात कर रहे हैं, हम तो हिंदी में बोलते नहीं हैं। फारसी में, सॉरी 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 सॉरी, हम तो फारसी में बात कर रहे हैं, हम अंग्रेजी में थोड़ी कह रहे हैं। C but not sure, Portuguese, okay, पुर्तगाल, ऋषि बी, ठीक है, C C C C C. Okay चलो, ये सबसे पुरानी संसद है। अगर हम एल्थिंग के बारे में बात करेंगे, एल्थिंग्स के बारे में, तो एल्थिंग जो ये सबसे पुरानी संसद है और ये कहाँ पे है? आइसलैंड में है। इसको कैसे याद कर सकते हो? आ, अगर हम हिंदुस्तानियों की भाषा में बात करो, ट्रिक के मामले में अगर हिंदुस्तानियों की भाषा में बात करो तो तुम पहले हम लोग क्या कहते थे, लाइन में अर्थिंग लगा हुआ है, पानी डालना पड़ेगा, अर्थिंग को ठंडा करना पड़ेगा। कभी सुना है ये सारी बातें? कभी सुना है ये सारी बातें? वो जो बोलते हैं ना थे पहले गाँव वाँव में लाइट वाइट वोल्टेज कम हो जाता था जब, तो क्या बोलते थे बहुत पहले के टाइम पे कि अरे अर्थिंग कम हो जा रहा है, क्या बोलते थे? अर्थिंग जो है कम हो जा रहा है, ठंडा पानी डालना होगा, है ना, आइस वाटर डालना होगा, कुछ ऐसा कुछ करके। थोड़ा वियर्ड है बट स्टिल ओके। हम्म थोड़ा कंफ्यूजन हो गया, कोई बात नहीं। करंट बोलते हैं, हाँ कुछ भी बोल सकते हैं आप उसको, अपने हिसाब से आप उसे एडजस्ट कर सकते हैं। जितनी भी ट्रिक्स आपकी जितने वियर्ड होंगी आपको उतनी ज़्यादा याद रहेंगी चीज़ें, ठीक है, डन। अगर मैं आप लोगों से बोलती शोरा के बारे में, तो ये कहाँ की पार्लियामेंट है, जल्दी से बताओ, कई बार पूछा गया है ये शोरा जो है ये कहाँ की पार्लियामेंट है। आपको अर्थिंग के बारे में भी पता है? हाँ भैया क्यों नहीं पता होगा, हम अमेरिका में थोड़ी पैदा हुए हैं, हद है। <laughs> तुम्हारा सवाल ऐसा था कि वो एक बार मेरे हेयर ड्रेसर ने पूछा, मतलब मैं जहाँ पे जाती हूँ स्मूदिंग वगैरह कराने के लिए, तो अभी की बात नहीं, दो तीन साल पहले की बात है, तो मैंने कहा कि भैया जल्दी कर दो, जाना है अभी, फिर घर भी निकलना है। तो उसने बोला कि मेरा घर सामने ही था, ठीक सामने में वो वो सैलून था। तो उसने बोला कि मैम बस कर रहा हूँ, वो मेरे बॉन्डिंग हेयर वॉश कर रहा था। तो उसने मेरे को बोला कि मैम आप खाना भी बनाते होगे? तो मैंने कहा हाँ, जब अगर जिस दिन मेड नहीं है उसने तो बनाना ही पड़ता है। तो, तो आपको देख के लगता नहीं है कि आप खाना भी बनाते होगे। तो ये तो वैसी वाली बात होगी, आपको अर्थिंग के बारे में पता नहीं होगा। ध्यान दो, which of the following committee, अगर मैंने बात की कि पार्लियामेंट्री जो है अगर कंटेम्प्ट ऑफ हाउस हुआ है, कहाँ का, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं, कंटेम्प्ट ऑफ हाउस अगर हुआ है, तो एक पार्लियामेंट कंसिडर करती है एक कौन सी कमिटी इसके लिए बैठती है। उस कमिटी का नाम होता है privilege committee, committee on privilege, जहां पे अब चूंकि पार्लियामेंट यानी कि हाउस का कंटेम्प्ट हुआ है तो जाहिर सी बात है कि पार्लियामेंट के मेंबर्स जाएंगे। बोले तो मैम राज्यसभा और लोकसभा दोनों के मेंबर जाएंगे, है ना, लोकसभा से पंद्रह जाएंगे, राज्यसभा से दस मेंबर जाएंगे, दोनों के दोनों के मेंबर जाएंगे वहां पे जब पार्लियामेंट की बातचीत चल रही है। तो आप लोगों के लिए अभी अनाउंस होने वाला है coupon code, so don't worry, कुछ ही देर में कूपन जो है ये अनाउंस करना मैं शुरू कर दूंगी, ठीक है। फ्री टेक्स्ट बुक पास जिसमें आप लोग को मिलेगा, लेकिन जो पहले लगाएगा उसी को मिलेगा। अगर आप दोबारा लगा रहे हो जाके तो वो इनवैलिड हो जाएगा सेकेंड टाइम पे। डन। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपको बताना है कि इनमें से संविधान के कौन से भाग और संबंधित शीर्षक सही नहीं लगाए हैं, मतलब भाग के साथ उनका जो कैटेगरीज है वो गलत बताया गया है। क्या भाग बारह में यूनियन स्टेट के बारे में जिक्र है? क्या भाग 18 में इमरजेंसी प्रोविजन है, क्या 20 में एक अमेंडमेंट्स है, या 21 में टेम्पररी ट्रांजिशन और क्या है स्पेशल प्रोविजंस है? जल्दी से बताइएगा। अच्छा सी, एक बात बताओ, ये रिलेशन और ये जितनी बार जो पढ़ा चुके हैं यूनियन और स्टेट के बारे में, ये जो इतनी बार पढ़ा चुके हैं यूनियन एंड स्टेट्स के बारे में, ये 12 में दिया गया है। कान के नीचे अगर मारे खींच के चमाट तो कैसा फिर मजा आएगा। दूसरी बात बताना, फाइनेंशियल रिलेशन के बारे में किस आर्टिकल में जिक्र है? अभी जल्दी से बताओ, सबसे रिपीटेड क्वेश्चन पूछा जाता है, ऑलमोस्ट हर बार तुम लोगों से एग्जाम में ये पूछा जा चुका है। फाइनेंशियल रिलेशन के बारे में बताइए कि सेंटर और स्टेट के फाइनेंशियल रिलेशन जो है वो किस आर्टिकल में जिक्र किया गया है उसका, जल्दी से बताओ किस आर्टिकल में जिक्र किया गया है। 280, 280 अमन, पवन, ओके, किसने बोला है 368? पाप लगेगा तुमको, पाप, गुनाहे आजम होगा तुम्हारे साथ, पता है तुमको? पॉलिटी में इतना गलत बताओगे ना तो गुनाहे आजम होगा। नहीं बेटा वो 11 में है। अब ध्यान दो, अगला क्या कह रहे हैं भैया, इनमें से कौन सा राइट जो है ये दोनों को अवेलेबल है? किसको भैया? फॉरेनर्स को भी और इंडियंस को भी। कई बार फॉरेनर्स को एलियंस बुलाते हैं ये लोग जब एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं, एनडीए वगैरह में, जीडी वगैरह में जब पूछते हैं, सीजीएल में भी कई बार इन लोगों ने एलियंस जिक्र कर रखा है। दूसरा ध्यान दीजिएगा, क्या राइट अगर आपको कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकता है कि आप किस जगह पे पैदा हुए हो, आपके जगह पे पैदा होने के हिसाब से, आपके सेक्स की वजह से, आपके प्लेस ऑफ बर्थ की वजह से, कास्ट की वजह से, कलर की वजह से, राइट टू इक्वालिटी और opportunity the matter of employment. आ आपको पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में यहाँ हर प्रकार का रोजगार आपको उपलब्ध होगा। अगर आप फॉरेनर्स भी हैं तब भी आप इंडिया में क्या रोजगार ले सकते हैं? ना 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 ना, वैसा होने लगा तब तो हो गया फिर नैया पार। तीसरा, protection of life and personal property, protection of language, script, cluster of minority. बताओ, साफ देख के पता चल रहा है। Very good, okay Rahul, thank you. क्या कहा हमने? लाइफ और पर्सनल प्रॉपर्टी का प्रोटेक्शन। अब हम ये तो नहीं कह सकते हैं कि आपकी, आप ये अफगानिस्तान तो नहीं है ना कि आप अफगानिस्तान आए हैं और उसकी पूरी जिम्मेदारी खुद आपकी है, बाकी और किसी और की जिम्मेदारी नहीं बनती है। हम ये थोड़ी बोलेंगे कि आप इंडिया आए हैं आपकी जिम्मेदारी है भैया, निपट गए तो निपट गए यहाँ पे फिर भैया, तो ऐसा तो हम बोल नहीं सकते हैं। उनको भी प्रोटेक्शन ऑफ लाइफ है, उनकी भी भैया पर्सनल प्रॉपर्टी को हम डिफेंड करते हैं, उनको भी अपन ने ये राइट दे रखा है। डन, चलिए आगे बढ़ते हैं। Directive principle of state policy हमने किस भारत के किस संविधान से लिए हैं? डीपीएसपी, जो कि क्या बात करता है, पहला क्वेश्चन जो आपकी डीपीएसपी से बनता है वो ये बनता है कि किस भाग में डीपीएसपी का जिक्र है, तो भाग 4 में डीपीएसपी का जिक्र है। दूसरा क्वेश्चन आपका ये बनता है कि डीपीएसपी के बारे में कि क्या बनता है, ये किसके बारे में बात करता है। Generally give me a second, ओके, तो ये किसके बारे में बात करता है? ये वेलफेयर ऑफ द स्टेट के बारे में बात करता है। किसके बारे में? वेलफेयर ऑफ द स्टेट के बारे में बात करता है। और ये इन्फोर्सेबल नहीं है। अगर डीपीएसपी में साफ साफ लिखा है कि अगर सरकार चाहे और उसके पास अगर पर्याप्त रिसोर्सेज है तभी वो डीपीएसपी को लागू कर सकती है। Okay, Ireland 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 Ireland, very very good, very good, Ireland, बहुत अच्छे। मैम आप सीबीएसई लड़कियों की तरह क्यों भाव खाती हैं? ये नफरत कौन फैलाता है सीबीएसई और ये स्टेट बोर्ड में नफरत कौन फैलाता है? मतलब क्या है सीबीएसई में क्या होते हैं, क्या होते हैं? सिंह होते हैं क्या चार पांच लगे हुए? ओके, क्या कहा हमने? आयरलैंड। Done, moving forward. अगला ध्यान दीजिएगा, एलिमेंट्री एजुकेशन जो है इसको फंडामेंटल राइट हमने बना दिया है। संविधान के किस संशोधन से हमने इसे बनाया है फंडामेंटल राइट? कैसे लगेंगे स्टेट बोर्ड, कैसे लगेंगे जरा बताना तो। कुछ ऐसे चेहरे पे लगा ले क्या वो जिससे थोड़ा अजीब से, मतलब क्या कैसे लगनी चाहिए? हाँ, यहाँ पे ऐसे करके बाल कैसे करके जूड़ा बना के चेहरे पे थोड़ा सा मिट्टी विट्टी लगा के, तो वो तो ऐसे होगा क्या, अलग लगेगा क्या आदमी? स्टीरियोटाइप से बाहर निकलो ना, गजब हालत है। आ गया 86 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, हीरोइन टाइप, अच्छा ओके तब ठीक है। 86th amendment, 86th amendment, very very good, 86th amendment 2002। दूसरा सवाल इसी से आपको क्या पूछता है कि एलिमेंट्री एजुकेशन के बारे में बताइए कि किस आर्टिकल में जिक्र किया गया है। तो भैया आपको इसमें डाला गया है 21 ए में इसको मौलिक अधिकार बनाया गया है, ठीक है। क्या बनाया गया है? देखो मैं बार बार ये सब सेम क्वेश्चन पढ़ा रही हूँ यार, पॉलिटी एक ही किताब है, सेम चीज पढ़ा रही हूँ, अब नहीं याद होगा तो जाने कब याद होगा। 21 ए में किस बात का जिक्र है? मौलिक अधिकारों, आपके शिक्षा का अधिकार का जिक्र है। तीसरा सवाल जो आपके यहाँ से बनता है कि शिक्षा के अधिकार को किस किस के साथ, किस आर्टिकल के साथ मर्ज किया गया है। ऑप्शन में देता है right to life, right to privacy, है ना, रिलीजन का अधिकार, ये सब कुछ आपको देता है। तो याद रखिएगा आर्टिकल 21 किसके बारे में बात करता है? आर्टिकल 21 बात करता है राइट टू लाइफ के बारे में। आर्टिकल 21 किसके बारे में बात करता है? राइट टू लाइफ के बारे में बात करता है। तो इसको जिंदगी जीने के साथ इसको मर्ज किया गया है, याद रहेगा आपको। देखो सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, जब सुप्रीम कोर्ट इसको निकाल रही थी डीपीएसपी से, है ना, ये पहले कहा था मौलिक अधिकार, शिक्षा का अधिकार जो था सर्व शिक्षा अभियान, ये पहले डीपीएसपी में था। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमारे पास अब इतने पैसे हैं कि हम सबको शिक्षा दे सकते हैं, तो इसको हमने निकाला और बोला इसको इसको ना मर्ज कर दो, किसके साथ? जीवन जीने के अधिकार के साथ। आज के भैया जीवन कोई फायदा नहीं है अगर तुम्हारे पास शिक्षा नहीं है, वो बात सच है। अगला, पहला गवर्नर जनरल कौन बनता है न्यू डोमिनियन ऑफ इंडिया में?
अगर मैं न्यू डोमिनियन शब्द इस्तेमाल करती हूँ, इसका मतलब है कि जैसे ही हम आज़ाद हुए तो आज़ाद होते ही कौन कौन बन गया? माउंटबैटन, क्योंकि आखिरी तो माउंटबैटन था ना, तो जिस रात को हम आज़ाद हुए उसी रात को माउंटबैटन था। बात समझ में आई? कहाँ गया माउंटबैटन? इधर। सी राजगोपालचारी का होगा, आखिरी होंगे, है ना, वो आखिरी होंगे। और अगर मैं पूछूं न्यू इंडिपेंडेंट इंडिया, ठीक है, इंडिपेंडेंट के बाद कौन बनते हैं पहले गवर्नर जनरल, तो आप वहां पे राजगोपालचारी जी का दे सकते हैं। क्लेमेंट एटली भैया को तो आप जानते हैं, इन्होंने तो अनाउंस भी किया था, इंग्लैंड वाले जो भैया हैं इन्होंने तो कहा भी था कि हम अंग्रेज भारत छोड़ के जुलाई 1948 को चले जाएंगे, ये इन्होंने रेडियो पे अनाउंसमेंट किया था। अब हम लोग को लगा ये उससे पहले ही निकल लिए, जितनी इन्होंने अनाउंसमेंट करी थी उससे पहले ही ये लोग निकल लिए थे। आगे बढ़ो, चलो। एपेलेट ट्राइब्यूनल फॉर इलेक्ट्रिसिटी ये क्रिएट किया गया किस साल में? ओके, कहाँ थी आप? D D D D D D D, very very good. Tribunal electricity किसके द्वारा भैया? 2005 में। ओके, मुझे एक सवाल का जवाब देना कि national commission for backward classes ये कैसी बॉडी है? National commission for backward classes, national commission for backward classes, पिछड़ी जनजातियों के लिए या पिछड़े वर्ग के लिए अगर उनके साथ किसी प्रकार की कोई नाइंसाफी होती तो वो कहाँ जाएंगे भैया? नेशनल कमीशन बैकवर्ड क्लासेस में जा सकते हैं। आपको ये बताना किस प्रकार की बॉडी है, क्या ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है या कोई स्टैचुरी बॉडी है, ये किस प्रकार की बॉडी है? किसी स्टैचुरी बॉडी क्या होती है? संसद की विधेयका से जो क्रिएट की जाती है, जो संसद की जो लॉ के स्टैचुएट्स के द्वारा जो क्रिएट किए जाते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? स्टैचुरी बॉडीज बोलते हैं। और संवैधानिक बॉडी हम किसे कहते हैं? कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज हम किसे कहते हैं? जो अपनी पावर संविधान से ड्राइव करते हो, जो अपनी पावर डायरेक्टली संविधान से ड्राइव करते हो उसे हम कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज कहते हैं। अगर उनमें कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत भी पड़ती है हमें, तो हमें डायरेक्टली संविधान को अमेंड करना होगा, तभी जाके हम कॉन्स्टिट्यूशन बॉडीज में अमेंडमेंट कर सकते हैं। जैसे अटॉर्नी जनरल की पोजीशन हो गई, राइट, अटॉर्नी जनरल की पोजीशन आपकी हो जाती है, तो उनको भैया हमें डायरेक्ट अपॉइंट करना पड़ेगा, वहां पे जाके चेंज करना होगा, राइट।
Constitutional, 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 33 ये स्टैच्यूटरी बॉडीज। आज आप लोग का ये होमवर्क है, इसको मुझे बताना कि National Commission for Backward Classes, National Commission for Schedule Caste, National Commission for Schedule Tribes, human rights, ये सारी जो क्रिएट की गई हैं ये किस प्रकार की बॉडी है, मुझे कमेंट सेक्शन में इसका जवाब चाहिए होगा, क्योंकि मैंने दोनों का डिफरेंस आपको समझा दिया है। अब आप मुझे बताएंगे कि कौन सी बॉडी ये किस प्रकार की बॉडी होती है। डन, क्लियर, आगे बढ़िए। इलेक्शन कमीशन ने एडवाइस किया था इनमें से किस मैटर में कि disqualification of member of state legislative, अगर सदस्यों की राज, ध्यान से सुनना, चुनाव आयोग जो है राज्य विधानमंडल की सदस्यों की अयोग्यता से संबंधित मामलों पर निम्नलिखित में से किससे सलाह देता है? मैं बताऊं अब इसको जवाब तुम लोगों को, सब कुछ भूल जाओ, जो बोर्ड पे लिखा है भूल जाओ, सीधे ऐसे समझो। डिस्क्वालिफिकेशन स्टेट की बात आ रही है, ये पावर प्रेसिडेंट साहब की होती है। अगर प्रेसिडेंट साहब, अगर जैसे जो पावर प्रेसिडेंट साहब की होती है इंडिया में, वही सेम पावर गवर्नर साहब की होती है एक राज्य में, है ना। और प्रेसिडेंट के प्लेजर तक आपके राष्ट्र ये जो है गवर्नर साहब ये अपनी पोजीशन को होल्ड करते हैं, राइट। तो यहाँ पे अगर हम बात करें सलाह लेने की, अगर बात करें राज्य विधानमंडल में, तो भैया यहाँ पे तो पोजीशन किसकी आ जाएगी, गवर्नर की आ जाएगी। यहाँ पे अगर मैं बोलूं कि राज्य विधानमंडल के सदस्यों की अयोग्यता से संबंधित मामलों पे अगर किसी से सलाह देना है तो कौन देगा, राज्यपाल देगा। राज्यपाल का काम और क्या क्या है, पूरी रिपोर्टिंग पहुंचाना, प्रेसिडेंट साहब तक रिपोर्टिंग पहुंचाना सारी चीजों की, ये काम किसका है, राज्यपाल साहब का है। ये बात क्लियर हुआ? कोई डाउट है यहाँ पे तो बताओ, आगे बढ़ो। देखो आपको बताना है कि किस शेड्यूल में प्रोविजन दिया गया है एंटी डिफेक्शन का। मतलब इसको सिंपल भाषा में याद रखोगे कि इसमें स्पीकर के पास पावर होती है। दो क्वेश्चंस बनता है। पहला, इसमें दल बदल कानून है ना, दल बदल कानून जो है किस अनुसूचित में जारी किया गया है, किस अनुसूची में लिखा गया है। तो आप इससे दो सवाल बनते हैं, एक तो ये टेंथ शेड्यूल में है, एक तो ये कहाँ है, एक तो ये टेंथ शेड्यूल में है। दूसरा, ये किसके पास ये पावर होती है कि किसी भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को आप डिस्क्वालीफाई कर दोगे, विधायक जी को डिस्क्वालीफाई कर दोगे, हैं बताइए तो कैसे डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं, किसके पास पावर है, स्पीकर के पास। अरे बाबा, ऐसे मैडम इंदिरा नेहरू गांधी जी नहीं कहती थी कि स्पीकर की पावर बड़ी तगड़ी होती है तो पीएम और स्पीकर दोनों को अपने अपने क्षेत्र में इंडिपेंडेंट छोड़ा जाए। अगर इनके इलेक्शन में कोई भी गड़बड़ी होती है तो कृपा करके कोर्ट इस पे कोई भी जांच ना बैठाए, इसकी जांच खुद पार्लियामेंट करेगा। तो जो दर्द देता है वो दवा नहीं दे सकता है ना, जाहिर सी बात है। तो गड़बड़ी खुद, अगर गड़बड़ी कर रहा है जो सरकार ही, वो सरकार ही इसकी जांच कैसे कर सकता है। तो कोर्ट ने उस वक्त कहा था मैडम इंदिरा नेहरू गांधी जी को कि नो, ऐसा तो नहीं हो सकता मैडम जी कि ऐसा करने दे हम आप लोगों को। अच्छा विपुल, वाईटी पे Okay Rishi, thank you. चलो डन। मैं आप लोगों के लिए यस इलाहाबाद कोर्ट का जो जजमेंट बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं। इलाहाबाद हाई कोर्ट के बहुत तगड़े तगड़े जजमेंट्स आए थे, उन्हीं का जजमेंट था इलाहाबाद हाई कोर्ट का। मैं आप लोगों के लिए ये निकाल रही हूँ, कूपन कोड निकाल रही हूँ। इलाहाबाद हाई कोर्ट का ही जजमेंट था जो आपको ध्यान अगर होगा, जिसने कहा था कि मैडम इंदिरा नेहरू गांधी रायबरेली की सीट से कंटेस्ट नहीं कर सकती हैं, चुनाव में नहीं खड़ी हो सकती हैं, जिसके बाद उन्होंने इमरजेंसी इंपोज की थी। अगर आपको याद हो तो इमरजेंसी यूं ही नहीं बस एक दिन उठ के इम्पोज कर दिया गया था, बहुत सारे उसके पीछे रीजन थे। इस सवाल को करने से पहले मैं आप लोगों को एक पास अभी अनाउंस करूंगी। अपने अपने लोग, आप लोग अपने फ़ोन में एप्लीकेशन खोल लीजिए, W W W dot Testbook dot com जाके खोल लीजिए। अगर आपके पास एप्लीकेशन है वेल एंड गुड। मैं आपको एक पास बताऊंगी क्लास के बीच बीच में। पहला पास मैं यहाँ लिखने जा रही हूँ, जिसको अप्लाई करते ही आप जीत जाएंगे फ्री टेस्ट बुक पास, जिसमें फ्री मॉक टेस्ट है, पाँच हजार से ज्यादा मॉक टेस्ट है फ्री में। ओके, ये पूरा लगाना है, जितना मैं लिख रही हूँ ना वो पूरा लगाना है। फ्री पास खोल के रखो जल्दी से। अगर किसी एक ने लगा लिया तो दोबारा ये वैलिड नहीं होगा, अगर किसी एक ने लगा लिया तो दोबारा ये इनवैलिड शो करेगा। अगर तुमसे पहले किसी और ने लगा लिया इसको और तुम दूसरे या तीसरे बंदे हो, दूसरे बंदे भी हो, तब भी ये इनवैलिड शो कर रहा है। फ्री पास 101, फ्री पास 101, जल्दी से। नहीं, जो पहले लगाएगा उसको ही मिलेगा। और हम बीच बीच में इसको और भी अनाउंस करते रहेंगे। अभी बहुत सारे कूपन्स हैं तो डेली हम 9 बजे अनाउंस करते हैं, तो अभी और भी सारे कूपन्स हैं जो अभी अनाउंस आपके होते रहेंगे, सो डोंट वरी। हाँ ओके। <laughs> ध्यान दीजिएगा, राष्ट्रीय मानव अधिकार के आयोग के अध्यक्ष या उसके सदस्य के वेतन, भत्ते, सेवा के बारे में कौन डिसाइड करता है? नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन जो है, इसकी चीजों के बारे में कौन डिसाइड करता है? अगेन दोबारा यही सवाल पे आके अटक गया है कि क्या ये एक संवैधानिक बॉडी है, क्या ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है या स्टैच्यूटरी बॉडीज है? पूरा का पूरा मामला उस पर निपटा हुआ है। इसलिए मैंने कहा कि कल आप लोग क्या करोगे, मुझे पढ़ के आप लोग के लिए होमवर्क रहा ये कि कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज कहाँ से ड्राइव करती हैं, संविधान से अपनी पावर ड्राइव कर रही हैं। अब इसको कौन, इनका कौन डिसाइड करता है? केंद्र सरकार डिसाइड करती है। कौन डिसाइड करता है? सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करती है। सेंट्रल गवर्नमेंट बताएगी कि भैया नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के जो लोग हैं, क्या उनकी सैलरी में इजाफा होना चाहिए, क्या उनकी सैलरी बढ़नी चाहिए या क्या। ओके, अगला हो गया तुम लोगों का। चलो, किसको मिला भैया कूपन, किसको मिला जल्दी बताओ कि कमेंट सेक्शन में कूपन किसको मिला है। वैसे हम भी अनाउंस करेंगे।
पास नहीं लग रहा है, किसी और ने लगा लिया है इससे पहले बेटा, यानी किसी और ने लगा लिया होगा इससे पहले। मिल गया, विकास को मिल गया, एक लगाया ना तो एक को ही मिलेगा। विकास को मिल गया, बाकियों को नहीं मिला है। कोई बात नहीं, मैं अगला वापस से फिर अनाउंस करने वाली हूँ, डोंट वरी। अगला देखते हैं, हमने क्या बताया, मैन पावर रिसर्च जो है, institution of applied man power research जो है, ये जो लोग पास लगा ले रहे हैं ना, ये वही लोग हैं जो मास्टर क्लास में जल्दी जल्दी आके टाइप कर लेते हैं, ये वही सारे लोग हैं। National institution of applied man power research, इसको रीनेम किया गया है national institution of labour economic research development. किस साल में? 2014 में जब मोदी जी आए हैं तब इसका, इसको रीनेम कर दिया गया है। अगला देख लेते हैं, अगर डायरेक्टर ऑफ प्रोसिक्यूशन सीबीआई के बारे में बात करें, सीबीआई के अभियोजन निर्देशालय के तहत अभियोजन निर्देशक की नियुक्ति किसकी सिफारिश पर केंद्र सरकार के द्वारा की जाती है? सेंट्रल विजिलेंस कमीशन के द्वारा। तो आगे पता है सीबीआई में जाना हुआ तो आगे देखेंगे। कौन डिटरमाइन करता है कि रिम्यूनरेशन कितना होगा एडवोकेट जनरल ऑफ इंडिया का? कौन डिसाइड करेगा? इंडिया में होते तो भैया ये तो स्टेट की बात है, तो प्रेसिडेंट का तो यहाँ पे रोल नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे स्टेट की राज्य की बात है, तो यहाँ पे गवर्नर का रोल आएगा। महाधिवक्ता है ना भैया, ये तो महाधिवक्ता का कितना सैलरी जाएगा, उनके क्या प्रिविलेजेस जाएंगे, वो इनके पास जाएगा। अच्छा मुझे एक बात बताना, अटॉर्नी जनरल जो हैं, अपने एजी जो हैं, अटॉर्नी जनरल जो हैं, इनके पास कैसी पावर होती है, कोई बता सकता है मुझे? इनके पास एग्जैक्टली वैसी पावर होती है जैसे कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के पास होती है, है ना। जो जो प्रिविलेजेस होते हैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के, वो प्रिविलेजेस इनके भी होते हैं। ये हर इंडियन कोर्ट को अटेंड कर सकते हैं, वहां पे ऑडियंस बन सकते हैं हर एक इंडियन कोर्ट को। पहला। दूसरा, एमपी की इनके पास सारी एमपी वाली प्रिविलेजेस हैं इनके पास, अगर मैं बात करूं इनके बारे में तो। तीसरा क्या है, ये इंडियन पार्लियामेंट के हर एक प्रोसीडिंग को अटेंड कर सकते हैं, है ना। राज्यसभा लोकसभा दोनों के मीटिंग्स को ये अटेंड कर सकते हैं, लेकिन वोटिंग राइट्स इनके पास नहीं होंगे, मीटिंग में वोट नहीं करेंगे। बोलो मैं वोटिंग कौन करता है? अरे मेरा बच्चा, क्या होता है संसद में, जब कोई भी बिल जब एक्ट बनता है तो वोटिंग होती है ना पास, तब तो जाके बनता है, ऐसा तो नहीं। यस, आगे फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 को, ये आपको पता है कि फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट किसके द्वारा लाया गया था? दो सवाल, पहला तो किस भाग में जोड़ा गया है? अब जाहिर सी बात है जो बाद में जोड़ा जाता है वो ए बी क ख, जहां तुमको संविधान में दिख जाए क ख ग घ ए बी सी डी, समझ जाना कि वो बाद में संविधान में ऐड किया गया है। ध्यान दो, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के बारे में अगर हम बात करते हैं तो ये मैडम इंदिरा नेहरू गांधी, ये मैडम इंदिरा नेहरू गांधी की सरकार के द्वारा लाया गया था। कब? 1976 में। कब का समय काल लग रहा है? इमरजेंसी के दौरान का लग रहा है ना भैया। 77 में इमरजेंसी खत्म हो गई, 75 में इमरजेंसी इंपोज हो चुकी है, तो इमरजेंसी के बीच में लाया गया है। सी मैम जैसी बीवी पाने के लिए क्या करना होगा? एनीवन? मारे कंटाप खींच के कान के नीचे तुमको। C C C C C. Ma'am मैं एनडीए का कोचिंग करता हूँ पर जीके आपसे पढ़ता हूँ। अच्छा okay, very very good, very very good, बहुत अच्छे। Part 14 A C C C C C, क्या कहा हमने? पार्ट 14 ए सी। ये बात समझ में आ गई, ये बात क्लियर हुई? ओके, दूसरी चीज, अगर मैं इसको एक सवाल और बनता है कि संविधान में मिनी संविधान किस संशोधन को संविधान में मिनी संविधान के नाम से जाना जाता है, तो वो है फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट। इसमें इतने ज्यादा संशोधन हुए हैं, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी इसे कहते हैं, लघु संविधान। इसको अपन क्या बोलते हैं? लघु संविधान बोलते हैं। डन, ओके, मूविंग फॉरवर्ड। पहले चेयरपर्सन कौन थे नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल के? जल्दी से बताइएगा। स्टैचुरी बॉडीज है ये, क्या है जो नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल है ये स्टैचुरी बॉडी है। स्टैचुरी बॉडी है बोले तो भैया पार्लियामेंट से, यानी पार्लियामेंट की जो लॉ की जो स्टैचुएट्स है वहां से ये ड्राइव कर रही है अपनी सारी की सारी पावर को। यार तुम लोग तो बड़ी पार्टी पर दू, अभी कह रहे हो आप Testbook की सेलिब्रिटी हो, मतलब ये लिमिट क्यों करना है चीजों को? ओके, लाइव क्लासेस की टाइमिंग बेटा है सुबह 10 बजे है, दोपहर के 12 बजे, Monday to Friday same time होता है आपका, सुबह के 10 बजे, दोपहर 12 बजे, उसके बाद रात के 9 बजे, ठीक है। और 1:30 बजे होती है आपकी मास्टर क्लासेस जो कि फ्री होती है सभी के लिए एप्लीकेशन के ऊपर। लोकेश्वर सिंह पंता, पंता साहब जो हैं ये पहले चेयरपर्सन बने थे 2010 में। आगे बढ़ेंगे, मैंने अगर बोला ओके ट्रांसप्लांटेशन ऑफ और human organs and tissues act किस ईयर में पास किया गया था? मानव अंग, अगर कोई अंग, भगवान ना करे कि कभी ऐसा टाइम आए, भगवान ना करे कि जब आपका लगाने की बात आए कि भैया हृदय लगाना है या फिर मानव अंग को ट्रांसप्लांटेशन करना है, ये एक्ट कब पास किया गया था? 1994 में। वेरी गुड, 1994 में इस एक्ट को पास किया गया था। चलो एक और अभी हम अनाउंस करते हैं पास के बारे में, तब तक इसका जवाब दे देंगे आप लोग। मैं पास देख लूँ।
हम्म, हमारी टीम ने हमें कूपन्स भेज रखे हैं। बेटा मेरा काम है आप लोग को कूपन्स बताना और आपका काम है उसको एक्सेस करना। एप्लीकेशन पहले से खोल के रखो, जिसने पहले टाइप कर लिया उसको मिल जाएगा। Free pass, okay, free pass, free pass 105। जल्दी जाके अप्लाई कर लीजिए सारे लोग, पहले जल्दी से जाके सारे लोग उसे अप्लाई कर लेंगे। <laughs> मैम के लाइफ में कोई टेंशन नहीं है, जिस लड़के पे उंगली रखते मैम का हो जाएगा, इसलिए खुश रहती। वाह बेटा वाह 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 वाह। मतलब तुम्हारा जीवन है बस वही एक मोटिव पे टिका हुआ है ना कि लड़की नहीं मिल रही है तो ये नहीं हो रहा है, तो वो वाली बात नहीं कि जिस लड़के पे मैम हाथ रख दो वो मैम का वाह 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 बहुत बढ़िया। मुश्किल वो नहीं है, मुश्किल ये है कि कोई पसंद नहीं आता है, मुश्किल वो है कि इन चीज़ों से ना मन भरोसा उठ चुका है इंसान का। तो इंसान को, इंसान एक बहुत मतलबी प्राणी होता जा रहा है। तो इस दुनिया में प्यार मोहब्बत का कोई फ़ायदा नहीं है, ना तो प्यार मोहब्बत करो ना शादी ब्याह करो, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। सीधी सी बात है, अकेले रहो खुश रहो। जीआईएसटी इनका नंबर कितना होता है भैया? Goods and services identification tax कितने लोगों ने जल्दी से खोल के पढ़ना शुरू किया? पंद्रह। कितना है टोटल? पंद्रह। ओके, जीआईएसटी जो है, जीएसटी जो है, ये किस साल में इंट्रोड्यूस किया गया था? ये क्वेश्चन पूछा भी था मैंने। और बताओ किस अमेंडमेंट के द्वारा जीएसटी को इंट्रोड्यूस किया गया था? पहला सवाल, जीएसटी को किस संशोधन के जरिए लाया गया है? एक सौ एक। कौन सा? एक सौ एक अमेंडमेंट। डन। दूसरा सवाल, जीएसटी का जनक किसे कहा जाता है, किसे माना जाता है जीएसटी का जनक? तो क्या जवाब दोगे यहाँ पे? नरेंद्र मोदी जी। गलत। अटल बिहारी वाजपेयी जी को जीएसटी का क्या बोला जाता है? जीएसटी का जनक बोला जाता है। बोलोगे मैम कैसे? जीएसटी तो मोदी जी लेके आए थे, तो ये कैसे हो सकता है? क्योंकि दो हज़ार में सबसे पहले जीएसटी का आइडिया अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार में हुआ था, जिसके बाद पूरे कंक्लूजन पे जाके बैठ के बातचीत करके ये डिसाइड किया गया कि अपन वैट लेके आते हैं। तब वो वैट लेके आए थे और फिर अब क्या आ गया भाई, आपका जीएसटी आ चुका है। ओके, पास किसी का लगा? ये पास लगा किसी का?
सुनील कुमार का लग गया है, यस मैम। किसी का पास लगा है तो प्लीज बताओ एक बार। सौरभ का तो नहीं लगा है, तो कह रहा है मैम इनवैलिड है। मैम हीतराम को लग गया, हीतराम कह रहा है, हीतराम शर्मा मैम मुझे मिल गया है। चलो दूसरा पास लगाना, फ्री पास 102, फ्री पास 102, जल्दी से लगाओ जरा। फ्री पास 102 देखो वो लग रहा है, जल्दी बताओ। फ्री पास 102, 102 वाला मैंने अनाउंस, अनाउंस दो कर दिया क्या मैंने अनाउंस? 102 वाला अनाउंस कर दिया है क्या मैंने? नहीं किया है ना? हाँ, फ्री पास 102, जल्दी जाके। सैटरडे संडे क्लास की टाइमिंग बेटा सुबह सुबह रहेगी। चलिए फ्री पास 102, कैपिटल लेटर में लिखना जल्दी। ओके, टेस्ट बुक आप लोगों को खोलना है W W dot Testbook dot com, या एप्लीकेशन डाउनलोड करना है तो एप्लीकेशन पर लगा दीजिए। अगला देखेंगे, which of the following laid the foundation of Tuluva dynasty? Tuluva वंश की नींव किसने रखी थी, जल्दी से बताएंगे। Okay, Krishna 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 Dev Raya, Krishna Dev Raya, very very good. क्या कहा हमने? कृष्ण देव राय, अरे नरसिम्हा राय, देवा राय मैं कह रही हूँ, नरसिम्हा राय, नरसिम्हा राय। ओके ध्यान दो, king Narasimha Raya, sorry sorry that will be Narasimha Raya. Okay, मैं तुम लोग को पास में बहुत वो लगी हुई हूँ एक्चुअली, मेरा वो दिमाग हो रहा है, कई बच्चे उसमें लिख रहे हैं ना कि मैम इनवैलिड इनवैलिड, रो रहे हैं कमेंट में मैम इनवैलिड बता रहा है, तो मेरा ध्यान थोड़ा सा वहाँ चला गया है एक्चुअली। कल मिला सीधा नोटिफिकेशन आया बट क्लेम नहीं हुआ था। कल नज़र को मिल गया था लेकिन क्लेम नहीं हुआ था। ओके चलिए आगे बढ़ते हैं। राइट मनदीप, अगला अल्बुकर्क पता है तुमको? पुर्तगाल याद आ रहा है। इसने अपना एम्बेसडर भेजा था, किसकी कोर्ट में भेजा था? विजयनगर में। विजयनगर का जब नाम याद आता है तो राजा, किस राजा का नाम पहले याद आता है विजयनगर में आपको? कृष्णदेव राय, अच्युता देव राय, सदाशिव राय, देव राय सेकंड, सब एक से एक राजा थे जिन्होंने अपने टाइम पीरियड में बहुत बेहतरीन काम किया था। आप मुझे सर दो सवाल का जवाब देंगे। इसका तो चलो हमने कह दिया मैम कृष्णदेव राय। आप मुझे ये बताएंगे कि इनमें से ऐसे कौन से राजा थे विजयनगर के जिन्होंने अपनी आर्मी में दस हजार मुस्लिमों को भी रख रखा था? साउथ में अगर कोई राजा है उन्होंने मुस्लिमों को रख रखा था, क्योंकि उस टाइम पे क्या हुआ था, उस टाइम पे इन्वेडर्स हुआ करते थे, राइट। तो आपको बताना है कि कौन से इनमें से राजा थे जिन्होंने अपनी आर्मी में दस हजार मुस्लिम्स को भी रख रखा था। कई बार ये क्वेश्चन आप लोगों से आया है, जल्दी से बताएंगे।
ओके, देवराय सेकंड ने, देवराय सेकंड ने, वेरी वेरी गुड। आगे बढ़िए, अगला ध्यान दीजिएगा, इनमें से किस, किसके रूल पे विजयनगर किंगडम जो है वहां पे नए नए तालाब बनाए गए थे, आप कह लो नए तालाब का निर्माण कराया गया था कि नदी पे, और किस नदी पे बांध बनाए गए थे? कृष्णा पे, कावेरी पे, पेन्नार पे, तुंगभद्रा में। अगर आपको याद हो तो तुंगभद्रा नदी के ऊपर डैम बनाया गया था। कब? कि किंग, विजयनगर किंगडम के दौरान पर। कुछ याद आया? हाँ, चलो मैं दूसरा पास बताती हूँ, तब तक मैं दूसरा पास बताती हूँ। Okay, free pass 103, free pass, free pass 103, free pass 103 लगा के देखना जरा, फ्री पास 103, जल्दी से फटाफट तरीके से, फ्री पास 103। ध्यान दो, क्या बताया हमने, इनमें से कौन से रूलर ने ऑर्डर किया था शिल्ती कुतबा to read from the pulpit of the great mosque at Bijapur? किसने कहा था कि बीजापुर के महान मस्जिद के मकबरे से शिया खुतबा पढ़ने का आदेश दिया था? जल्दी से आपको बताना है। आ, एक टाइम ऐसा होता है ना, मुहर्रम होता है, ये कौन सा वक्त होता है उस दिन जिस दिन वो पढ़ा जाता है, तिलावत किया जाता है कलाम, कलाम का ना। तिलावत कब किया जाता है ना, जो शमशान में बैठ के जो करते हैं वो किस दिन पे होता है, जरा मुझे याद दिलाना। जो तिलावत जो करते हैं, जो तिलावत पढ़ते हैं मुहर्रम में पढ़ते हैं ना शायद, मैं कंफ्यूज हो रही हूँ उसमें, जो तिलावत पढ़ते हैं जो रात को जाके एक टाइम की ईद के टाइम पे पढ़ते हैं, कब तो पढ़ते हैं उस दिन तिलावत। अगला, इसका नाम क्या है? यूसुफ आदिल खान। किसने कहा था? यूसुफ आदिल खान ने कहा था। डन, किसी को पास जल्दी बताओ, पास किसको मिला है? शमशान नहीं, हाँ कब्रिस्तान। अरे शमशान एक ही है भैया, बस नाम अलग अलग है, सब है एक ही चीज, नाम अलग अलग है। साउंड प्रॉब्लम कैसे हो सकती है? चलिए अगला ध्यान दीजिएगा, क्या कह रहे हैं भैया हम। Which of the following was like an absentee landlord during the rule of Qutb Shahi? क्या बोला मैंने कि भैया एक एब्सेंटी जमींदार की तरह हुआ करते थे, लैंडलॉर्ड की तरह हुआ करते, हो के भी ना होना, इनका एक गैर मौजूदगी की तरह होना। क्या बोलते, तुम्हारी जागीरदारी है क्या इस जगह पे, क्या बोलते थे? अच्छा तुम नहीं हो लेकिन क्या तुम्हारी यहाँ पे जागीरदारी है क्या कि तुमने यहाँ पे करके रखा है जागीरदार? डन, आगे बढ़ेंगे।
अगला, अर्ली सूफी, एक अगर बात करें प्रारंभिक सूफी रहस्यवादी रबिया अल अदविया के बारे में, तो ये किस आधुनिक आज करंट में ये किस कंट्री के नाम से जाना जाता है? ईरान, इराक, लेबनान या फिर अफगानिस्तान? फटाफट से दूसरा कोड मैं बताती हूँ, रुको क्या है क्या है। मैम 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 मैम, अच्छा ही मैम, फ्री पास 104। अरे तुम लोग को पहले से पता है फ्री पास 104। मैं अपनी टीम का भेजा हुआ वो देख रही थी। फ्री पास 104 इजी है ना, सेम है, 1 2 3 4, फ्री पास 104। जिन लोगों को अरे नालायक हो तो जिन लोगों को पता होगा तो लोग लगा लिया होगा अब तक तो बैठ के। हार्दिक सादर प्रणाम, खुश रहो बेटा, हमेशा आबाद रहो, खुश रहो। इराक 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 है ना, सिद्ध सूर्य, सिद्ध सूर्यवंशी, शुक्रिया। किसके बारे में बात करें, ईरान या इराक? चलो फिफ्टी फिफ्टी कर देते हैं, ईरान या इराक कहाँ से थे भैया? अगर मॉडर्न राज बोले, Iraq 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 Iraq, very very good. चलो अगला देखते हैं। अगर इसी में आपसे एक सवाल पूछता है, क्या पूछता है आपको पता है ना, ये जो चिश्ती ऑर्डर चला था, दो ऑर्डर चला था, एक तो मैंने अभी आपको सवाल पूछा सूफी, तो चलो भैया सूफी हमने बोला था इराक से आए थे। अगर यही पूछा कि चिश्ती जो आए थे भारत में, चिश्ती आए थे ना बहुत सारे, आज भी पूजे जाते हैं, तो ये चिश्ती कहाँ से आए थे? ये जो पूरा चिश्ती का जो ऑर्डर चला था भारतवर्ष में, ये असल में किस देश से आए थे इंडिया में? ये कौन बताएगा मुझे, ये किस देश से आए थे इंडिया में, बताइएगा जल्दी से। अजमेर नहीं, अजमेर तो ये लोग आके सेटल हुए थे, अजमेर में जैसे गए, दिल्ली में रह गए, है ना। तो आज जब आप देखते हो जिनका नाम आप मस्जिद देखते हो, दरगाह देखते हो चिश्ती ऑर्डर में, तो ये चिश्ती ऑर्डर जो आना शुरू हुआ ये कहाँ से आ रहा था? ये अफगानिस्तान से आ रहा थे। ये कहाँ से? अफगानिस्तान से आ रहे थे। कहाँ पे? चिश्ती नाम की शहर से, चिश्ती नाम का शहर था, इसीलिए उनको चिश्ती के नाम से जाना जाता था। याद रखना, अफगानिस्तान से आ रहे थे ये सारे। Punjab branch of Qadris was found of the which saint. Qadris के बारे में सुने हो? हाँ, तो पंजाब की जो शाखा है कादरियों की, ये किस संत के द्वारा खोजी गई थी? पहले भी मैं पूछ चुकी हूँ सवाल। हलाबी ऊंची, हलाबी ऊंची, यस। अगला आपको बताना एने अकबरी एंड अकबर नेम, ये किसकी रचना थी? आईने अकबरी और अकबरनामा किसकी रचना थी? जल्दी से बताएंगे। उस टाइम पे कौन था हिस्टोरिकन, अगर आप याद करेंगे कि उस टाइम पे हिस्टोरिकन कौन हुआ करता था? अबू फैजल, अबू फैजी, फकीर अजीम, नहीं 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 नहीं, अबू फैजल। उस टाइम पे कौन था? अबू फैजल था।
नीरज कह रहा है मैम मैंने बिना जाने गेस करके फ्री पास एक चार लिख दिया था पहले, मुझे फ्री पास मिल गया। <laughs> ओके, अगला ध्यान दीजिएगा, क्या बताया हमने आपको, बताना है कि इनमें से किसने इस्टेब्लिश किया था रॉयल हाउस ऑफ कोल्हापुर को। फटाफट से। Yes yes yes, royal house of Kolhapur को स्टैब्लिश करने वाली थी ताराबाई। कौन? ताराबाई। अब ताराबाई के बारे में जिक्र हो रहा है तो क्यों ना एक सवाल और पूछते हैं आपसे कि घौरी को हराने वाली भैया कौन थी? घौरी इससे पहले किससे हारा था? पृथ्वीराज चौहान से पहले भी किससे हार चुका था? नाइकी देवी से भी हार चुका था, पता है तुम्हें? नाइकी देवी से भी घौरी हार चुका था, है ना। पृथ्वीराज चौहान से तो फर्स्ट बैटल ऑफ तारिन में हारा ही था, दूसरी बार तो चीटिंग करके आया था। जाहिर सी बात है लोग चीटिंग करके ही जीते हैं, और तो कैसे जीत नहीं सकते हैं। अगला ध्यान दीजिएगा, इनमें से कौन मिलिट्री कमांडर हुआ करता था? अब मिलिट्री कमांडर बोल रहे हैं यानी कि मराठा हाउस के बारे में बात चल रही है। पेशवा नहीं नहीं, पेशवा तो पीएम माफिक होते थे ना मैम। सरे नौबत, वाकानिवी, वाकिनवास या Sumant. B B B B B very very good. Sir ए नौबत, कुछ ऐसे बुलाते होंगे, कुछ अलग सा कुछ बुलाते होंगे एक इस तरीके से। ध्यान दीजिएगा, बादशाही मॉस्क जो कि लाहौर में बिल्ड किया गया था, किस मुगल एम्परर के द्वारा बिल्ड किया गया था? अगर मुगल एम्परर का नाम लूँ तो मैं बोलूंगी ये आखिरी मुगल एम्परर था जो थोड़ा ताकतवर था, इसके बाद जिसका वर्चस्व काफ़ी ज़्यादा कायम था, क्योंकि इसके बाद जो मुगल एम्परर्स आए थे, मैं अगर उनके बारे में आप लोगों को बताऊं तो आधे लोगों का तो ऐसा हालत था, बहादुर शाह नाम का बहादुर था, जिदाराज दिल्ली दे पालम, इसके बारे में बड़ा ही मशहूर था कहावत, तो वो क्या ही सपोर्ट करता क्रांतिकारियों का, विद्रोहकारियों का, जो उसे सपोर्ट मांगने गए थे, जिसको खुद का कोई राजपाट नहीं हो तो वो क्या सपोर्ट करेगा। उसको शाह आलम के नाम से भी हम जानते थे, वो तो भैया आखिरी था, नाम का था। खैर, ये हम बात करें औरंगजेब के बारे में, बड़ा कट्टरपंथी इंसान था भैया, लेकिन कहते हैं कि आप क्या ही बुलाओगे, अपने आप को मानता था कि मैं ऊपर वाले का शागिर्द हूँ, ये हूँ। ऊपर वाले कभी आपको नहीं कहते हैं खून खराबा करने के लिए, तो स्टॉप टेकिंग अल्माइटी गॉड का तो नाम लेना तो बंद ही कर दो, सीरियसली बता रहे हैं। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। ओके, इसको स्किप करेंगे। ब्लू वाटर पॉलिसी इंडिया में कौन लेके आया था? अब मैं इतना तो आपको पता चल चुका है कि ब्लू वाटर पॉलिसी जो है ये मैम कौन लेके आया था, एक बात बताइए, बहुत पहले आई थी। तो अगर हम बहुत पहले के बारे में अगर हम बात करें तो पहले कौन आया था? पुर्तगाल आए थे पहले, अरब्स पहले से थे यहाँ पे, उसके बाद कौन आया? पुर्तगाल आए। 1498 में वास्को डी गामा इंडिया आए थे, किंग ज़ामोरिन याद करो। उसके बाद अल्बुकर्क, अल्मेडा, ये लोग आए इंडिया, गवर्नर बन के, वाइसरॉय बन बन के उनके यहाँ के। उसके बाद कौन आया? ब्रिटिश आया, है ना, ब्रिटिश के साथ फ्रांस आया। उसी दौरान पर डच कंपनी आई। जैसे देखो ये जो किताब है ये है छोटी सी किताब, लेकिन ये अपने आप में पूरा ये है इतिहास है। I will, I will show you, पता नहीं तुम लोग को दिखेगा I guess कि नहीं दिखेगा, मैं कंटेंट पे चली जाती हूँ, that will be more better. हम्म, जब चैप्टर टू तो जब तुम उसमें खोलोगे, अगर तुम्हें इसके बारे में पढ़ना हो पूरा, अगर तुम चैप्टर टू खोलोगे, चैप्टर टू में तुम्हारा क्या है, एडवेंट ऑफ यूरोपियंस है, पूरा एडवेंट ऑफ यूरोपियंस तुम्हारा एक साथ दिया हुआ है। इसमें क्या है भैया, पुर्तगाल पहले आए है ना, कैसे क्वेस्ट हुआ इनका, डिस्कवरी हुआ सी रूट का, डच के बारे में आया, डच लोग आए, डच के साथ एंग्लो डच राइवलरी इनकी शुरू हुई। उसके बाद कौन आए, अंग्रेज आए, चार्टर आया क्वीन एलिजाबेथ का, सोलह सौ में चार्टर लेके आए थे पंद्रह साल के लिए करने के लिए। अंग्रेज के साथ कौन आया, फ्रेंच आया। ये दोनों एक दूसरे के दुश्मन बन के बैठे हुए थे। आ, वॉर ऑफ सक्सेशन में अगर आपको याद हो तो जो वॉर ऑफ सक्सेशन था उसमें दोनों भाई क्या बन के बैठे हुए थे, दुश्मन, राजगद्दी की लड़ाई के लिए, लड़ाई किसी और की थी लेकिन दुश्मन ये बन गए थे, है ना। फिर भैया पुर्तगाल पहले आए थे। क्लियर? ओके, ध्यान दीजिएगा। अगर मैं आपको बात करूं कि इनमें से आप मुझे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में बताइए कि किसको पहले एनेक्स किया गया था प्रिंसली स्टेट को, एनेक्स किया गया था प्रिंसली स्टेट को बोले तो मुझे तो वो सारे स्टेट दिख रहे हैं मैम जो कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के तहत भी एनेक्स किए गए थे। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स क्या होता है, जिसका खुद का बच्चा नहीं है, मतलब जिसका खुद का बायोलॉजिकल बच्चा नहीं है, अपना सगा बच्चा नहीं है, उसका राज्य ऑटोमेटिकली ब्रिटिशर्स रख लेंगे, ट्रांसफर हो जाएगा। आप अपने पोता पोती नात, आप पोता पोती कह रही हो, गोद लिए हुए बेटा बेटी को आप नहीं दे सकते अपना राजपाट, गोद लिए हुए को आप एक छोटा सा प्रॉपर्टी दे दीजिए, दैट्स इट, खत्म। आप उसे पूरा का पूरा एम्पायर नहीं सौंप सकते हैं, वो काम आप नहीं कर सकते हैं। D D D D D D D D, very very good ma'am, आप रिद्धिमा हो, दिल मिल गए, आ दिल मिल गए, yes doctor Riddhima, yes, D D D D D, very very good, D. कौन कौन सी भैया? पहले सतारा है ना, सतारा और झांसी दोनों डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की वजह से जाएंगी। उसके बाद <coughs> उसके बाद क्या जाएगा भैया? Sambalpur, Nagpur. Done, D three two one four. आगे बढ़ेंगे, ध्यान दीजिएगा, दादा भाई नौरोजी के बारे में कुछ स्टेटमेंट बता रहे हैं आपको, बहुत ध्यान से सुनना, ये आपको याद हो जाएगा एक प्रॉपर तरीके से। नहीं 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 नहीं, ध्यान से सुनो। क्या दादा भाई नौरोजी उस टाइम पे पीएम थे बड़ौदा के सेवनटीन, एटीन सेवेंटी फोर में? क्या बाबा प्राइम मिनिस्टर जो थे बड़ौदा वाले, दादा भाई नौरोजी क्या grand great grand old man के जिस नाम से हम बुलाते थे, जिन्होंने हमें ड्रेनेज थ्योरी दी थी कि अंग्रेज जो है वो हमसे पैसा लेके जा रहे हैं। दूसरा, he was a member of Indian National Association, ये प्रोफेसर थे एल्फिंस्टन कॉलेज बॉम्बे में, ये मेंबर थे Conservative Party of United Kingdom के। इसके साथ ही दादा भाई नौरोजी को अंग्रेजों के पार्लियामेंट का भी मेंबर बनाया गया था, अगर आपको ध्यान हो तो। ये चारों का चारों स्टेटमेंट जो है ये सही है, चारों का चारों स्टेटमेंट सही है। यस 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 यस, ये मेंबर थे, ठीक है। आ, किसके मेंबर थे वहां पे? ये लेकिन ये कंजर्वेटिव पार्टी में तो लिबरल पार्टी थी, ये तो कंजर्वेटिव पार्टी है, वो लिबरल पार्टी थी यार। नहीं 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 नहीं, नहीं रुको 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 रुको, वो लिबरल पार्टी थी, कंजर्वेटिव पार्टी में कहाँ थे? One two three, B B B B B B B B, Conservative party नहीं, वो लिबरल पार्टी थी। जिस पार्टी के मेंबर थे दादा साहेब, वो कौन सी पार्टी थी? वो लिबरल पार्टी थी। दादा साहेब नौरोजी से एक और सवाल बनता है कि ड्रेनेज की थ्योरी किसने दी थी हमें, कि अंग्रेज जो हैं वो इंडिया से धन ड्रेन करके लेके जा रहे हैं, धन खींच के लेके इंडिया से जा रहे हैं। इतनी बातें समझ में आ गई, क्लियर हो गई? आगे बढ़ो। Who among the following divided the revenue from all sources into two, three, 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 three categories? Lord Ripon का टाइम था, है ना? In the time of Lord Ripon के टाइम पे तीन कैटेगरी में डिवाइड किया था किसने? कौन था वो आदमी कि रेवेन्यू को तीन भागों में डिवाइड करने वाला? अगर एक सेकंड दो, इंपॉर्टेंट बात बताइए। मैम कभी शादी नहीं करेंगी, जया किशोरी की फैन है मैम। जया किशोरी किसने कहा जया शादी नहीं करेंगी? उनकी फिंगर देखिए जिसमें उन्होंने एंगेजमेंट रिंग पहन रखी है, इतना बड़ा डायमंड पहन रखा है उन्होंने। आए हाय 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 हाय, जया किशोरी ने कितनी बार कहा, कैसे किसने कहा कि मैं शादी नहीं करूंगी, मैं साध्वी नहीं हूँ। गजब है यार, तुम लोग ध्यान ही नहीं देते हो ना चीजों की तरफ। <laughs> वेरी गुड। क्रॉमर, देखो लॉर्ड वर्ड इन लोगों को मैं बुलाऊंगी नहीं, कभी गलती से अगर निकल गया तो वेल एंड गुड, ठीक है। अगला देखो, अरे बेटा हम लोग ही पढ़ा रहे हैं ना, जल्दी जल्दी पढ़ा रहे हैं, हम लोग ही पढ़ा रहे हैं, तो कई बार ऐसा होता है ना कि बीच में कंफ्यूज हो जाते हैं कि नहीं कंजर्वेटिव पार्टी नहीं थी, वो लिबरल पार्टी थी, तो कई बार ऐसा हो जाता है। आगे देखेंगे ब्रह्मो समाज के फाउंडर कौन थे, ये मैंने आपको पहले ही बताया है। दो चीज़ें आप याद रखेंगे। अगर मैं आप लोगों से बोलूँ कि सती प्रथा को बंद किसने किया था, बेंटिक के साथ मिलके, किसके साथ मिलके? बेंटिक, बेंटिक के साथ मिलके सती प्रथा को बंद किसने किया था, तो आप बोलेंगे राजा राम मोहन रॉय, राइट। ब्रह्मो समाज की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन रॉय। क्लियर दिमाग में बैठ गया है आप लोगों के, कोई कंफ्यूजन इसमें? दो राय।
ओके, ध्यान दीजिएगा। बोधिसरी जो कि क्रूज बोट है, ये ऑपरेट की जाती है किस स्टेट टूरिज्म डिपार्टमेंट से? बोधिसरी छोड़ो, अभी तो 12 लाख का ट्रेन में मिल रहा है, यस 12 लैक्स, जिसमें आपका कम ट्रेन के अंदर ही बेडरूम बना हुआ होगा, पूरा राजस्थान दर्शन कीजिए आप, भारत दर्शन कीजिए, हिस्टोरिकल जगहों के ऊपर अंदर बेडरूम बना हुआ है, खाने का एकदम लाविश महलों जैसा। हम्म, ए है शायद, नहीं मयंक सही है। अरे ना गुस्सा नहीं कर रहे हैं, पागल है क्या? <laughs> आंध्रा, वेरी वेरी गुड। क्या है आंध्रा? इसको दो चीज़ों पे याद रख सकते हैं। बोधिसरी तो आपको पता है। अच्छा खैर उस ट्रेन के बारे में मैं बता रही थी आप लोग को, ऐसे तो बहुत सारी ट्रेन चली, जैसे महाराजा एक्सप्रेस भी चला था, चला हुआ है जो आगरा तुम्हारा पूरा यूपी का दर्शन करवा रहा है, यूपी आगरा दिल्ली साइड का पूरा दर्शन करवा रहा है, रहने का खाने का। यार 12 लाख रुपए, यार लोग जा रहे, भीड़ हो रही है भैया ट्रेन में, कितने पैसे हो रखे हैं लोगों के पास, हाय रब्बा हाय तौबा। देखो यहाँ पे आंध्र प्रदेश। अच्छा आंध्र प्रदेश में दो चीज़ें आपको एक और याद रखनी है जो भी रीसेंट डेवलपमेंट है वो। पहला तो आपको ये याद रखना है कि भाषा के आधार पे अलग होने वाला, भाषा के आधार पे, भाषा के आधार पर अलग होने वाला राज्य, अरे ये ऐसे लिखा रहा, भाषा के आधार पे अलग होने वाला राज्य कौन है? तो आप बोलेंगे मैम आंध्र प्रदेश, है ना। आखिरी बार भी बटने वाला राज्य भाषा के आधार पे आंध्र प्रदेश तेलंगाना में बटता है, याद है। दूसरा जो कि रीसेंट है और आपके एग्जाम में आएगा सीजीएल में, क्या है? अभी हाल में ही किस राज्य में नया कोर्ट बना है? क्या बोला मैंने? नया हाई कोर्ट बना है किस में? पहले हाई कोर्ट तो बहुत पुराने होते हैं, मैं बहुत पहले से बन रखे हैं। मैंने कहा नहीं, इस राज्य में भी नया बना है। हम बात कर रहे हैं आंध्रा के बारे में। तेलंगाना जब बट गई तो तेलंगाना के साथ इनका हाई कोर्ट चला गया, तो इन्होंने नया हाई कोर्ट बनवाया है अपने अमरावती में। कहाँ पे? अमरावती में। प्लीज याद रखना, मैं बार बार तुम लोग को याद दिला रही हूँ, मैं बार बार तुम लोग को रिवाइज करवा रही हूँ इस चीज़ के बारे में कि कहीं तुम खुद से ना भूल जाओ फिर इसके बारे में। अरे किसी ने कुछ देखा क्या? कुछ नहीं देखा है, धोखा है सब कुछ दुनिया में, किसी ने कुछ नहीं देखा। किस इंस्टीट्यूशन ने रिलीज किया है क्वार्टरली एम्प्लॉयमेंट सर्विस? रोजगार सर्वेक्षण जो है वो किसने इंट्रोड्यूस किया है? पिछली बार जब मोदी जी का बर्थडे था तो सबने यूट्यूब पे बेरोजगार दिवस डिक्लेयर कर दिया था, जिसके बाद कमेंट बंद करना पड़ गया। इस बार बर्थडे पे उन्होंने बहुत सारी नौक-, नौकरियां जो है वो अनाउंस कर दी है। ध्यान दीजिएगा, ministry of labour and employment. Done, clear?
As per the recent CERT-In, what is the time limit to report the cyber incident after the detection? ध्यान से सुनना, साइबर की घटनाओं का पता चलने के बाद आपको कितने वक्त के अंदर अंदर आपको साइबर में रिपोर्ट करनी, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। जल्दी बताइए, जल्दी से। साइबर आजकल बहुत ही आम है। कैसे मैं बताती हूँ साइबर की चोरी कैसे होती है। एक तो साइबर क्राइम कुछ भी हो सकता है, चाहे आपकी पिक्चर्स को मॉर्फ करना साइबर क्राइम है, चेहरा आपका लगा देगा, शरीर किसी और का लगा देगा। दूसरा, आपके फ़ोन पे एक लिंक भेजना। कई बार आप देखते हो आपके पास मेल जाता है कि you have been selected for an ICICI employee. कभी देखा वो सब जाता है आईसीआईसी एम्प्लॉय के लिए आप सेलेक्ट uh, किए जा चुके हो, आप इस जॉब के लिए सेलेक्ट किए जा चुके हो, इस लिंक पे दबाइए अपना रजिस्ट्रेशन करने के लिए, डॉक्यूमेंट जमा करने के लिए। The moment you click on that link, तुम्हारा अकाउंट खाली, तुम्हारे अकाउंट से पैसे कट जाते हैं। लिंक पे क्लिक नहीं करना है। कोई भी ऐसा रोजगार नहीं है जो पैसे से दिया जाता है। मेरे पास ऐसे कई लोग आए हैं जिनकी उम्र पैंतीस साल भी, उन्होंने भी कहा है कि मैम हमने ना पाँच हज़ार रुपये दिए थे, उन्होंने कहा था नौकरी लग जाएगी। बेटा ऐसा कोई भी रोजगार नहीं होता जो पैसे लेता है। छोटे शहरों में इसका बहुत फ़ायदा उठाया जाता है। ये लोग किराए पे एक ऑफिस ले लेते हैं एक दिन के लिए, दो दिन के लिए, और वहाँ पे एप्लीकेशंस भी इनवाइट करते हैं कि आइए मेरे यहाँ के इंटरव्यू दीजिए, है ना, और आपसे पैसे लेते हैं, कितने पैसे दे दीजिएगा हमें तो आपका सिलेक्शन जो है इसमें हो जाएगा। बात आई समझ में? तो आप छः घंटे के अंदर अंदर आपको रिपोर्ट करना है। दूसरी चीज़, आप कभी रेलवे स्टेशन पे देखते हो वहाँ पे केबल्स लगे होते हैं, चार्जर लगे होते हैं। रेलवे स्टेशन पे आप कभी जाओगे या कभी पब्लिक प्लेस में तो देखोगे चार्जर लगे होते हैं। अब हमारे साथ प्रॉब्लम क्या है, हम लोग का फ़ोन बहुत जल्दी डिस्चार्ज हो जाता है। तो हमारे पास जब फ़ोन जल्दी डिस्चार्ज होता है हम क्या करते हैं, अरे किसी का केबल लगा हुआ है जल्दी से लाओ, केबल लगा लेते हैं, क्योंकि भैया फ़ोन चार्ज होना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, फ़ोन ही चार्ज नहीं होता हमारे पास। वो केबल में कई बार एक चिप लगी होती है, इतनी छोटी सी एक चिप होती है। आप इसीलिए अपना चार्जर कहते हो अपने चार्जर से अटैच किया कीजिए, वो जैसे ही आप केबल अपने फ़ोन में लगाते हो वो चिप से आपका पूरा डेटा आ जाता है। मैसेज वगैरह जो रिसीव होता है, जो डेटा कैप्चर करती है मैसेज रिसीवर को, वो पूरा ट्रांसफ़र हो जाता है। एम्पल ऑफ केसेस आए हैं ऐसे, स्टेशन पर चार्ज लगाए हैं, फिर थोड़ी देर बाद मैसेज आया कि पैसे कट गए हैं कुछ देरों बाद, फिर दौड़ते हुए आए हैं उसी स्टेशन पे, स्टेशन मास्टर के पास गए हैं जहाँ पे इंक्वायरी होती है, वहाँ पे जाके शिकायत किए हैं कि हमारे साथ ऐसा ऐसा हो रहा है। कैलकाटा में सब बहुत होता है, हाँ होता है। चलिए आज का आखिरी सवाल जल्दी से कर लेते हैं। अगर हम बात करते हैं रीसेंट स्टडी के हिसाब से तो old mask have been incorporated into which carbon intensive process, बताइएगा। आ, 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 फटाफट से जा, मेरा फोन ऑफ हो गया वो वाला, रुको।
फटाफट से। रिफाइनिंग ऑफ क्रूड ऑयल, ना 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 ना। पुराने मांस को किस कार्बन ग्रहण प्रक्रिया में शामिल किया जाएगा? अरे बाबा, production of cement, production of cement, right, very very good. चलिए ओके गाइस, बढ़ते हैं फिर अपने आज के सेशन को यहीं पे खत्म करते हैं। मिलते हैं आपसे बहुत ही जल्दी अगले सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care everyone, thank you so much guys इतने प्यारे सेशन के लिए, जो कि आप लोगों को मुझे बोलना चाहिए, लेकिन thank you so much for love and support. बहुत जल्दी मिलेंगे आपसे हम अगले सेशन में। और कल सुबह आपकी सीजीएल के लिए मैराथन है, तो कल सुबह हमारे साथ जुड़ना भूलेंगे नहीं, सुबह जुड़ जाना। तुम लोग को वहाँ पे नोटिफिकेशन पे दिख रहा होगा। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, divya tripathi mam testbook के नाम से टेलीग्राम चैनल है, जहाँ पे आपको क्लासेस के link, PDF, each and everything will be available. Done, okay चलो मिलते हैं फिर आप लोगों से बहुत ही जल्दी अगले सेशन में। Bye, good night, take care. हमेशा पॉजिटिविटी के साथ रहिए, हमेशा सकारात्मक चीज़ों के साथ रहिए, नकारात्मक चीज़ों से दूर रहिए। लोग क्या सोचेंगे इस बहाने को दूर रखिए और खुश रहिए। Okay, bye bye, take care everyone, do like, share and subscribe.